युनिफॉर्म सिविल कोट को लेकर लगाता देश भर में संग्राम मचा हुआ है अलग-अलग जिस तरीके से रियक्शन सामने आ रहे हैं इस पर संजेर राउत का भी बयान शबसेना उधव गुट के सांसाथ संजेर राउत का बयान सामने आया है और कह रहे हैं कि ये बीजे के चुनावी शिगूपे से चोड़ कर देख रहे हैं अब ये नया श्रगूपा छोड़ा है युशी सिगा मुझे लगता है किसी भी देश में सब के लिए कानून बराबर और एक होना चाहिए लेकिन हमारे देश में सभी धर्मों का एक-एक परसनल लौँ है इंदु मैरे यहाँ काईदा है तो सभी को पर चर्चा होगी सिर्फ ये हिंदु मुसल्मानों का मुद्दा नहीं है ये पूरे देश के लिए कानून बनने जा रहे है किसी धर्म के लिए कानून नहीं बनेगा और उस बारे में जब ड्राप आएगा तो पता चलेगा हम ये भी चाहते है कि अगर देश हित में अगर एक कुई चीज बनती है सभी धर्मों के लिए एक चीज बनती है तो उसके अपर डिबेट होनी चाहिए चलेए तो संजर राउत को आपने सुना जो इसे कह रहे है कि ये बीजेपी का चुनाविश शगूफा है इस पर बात करने के लिए मैं रूप कर लेती हूँ मेरे सयोगी अभिशेग भी हमारे साथ लगतार बने हुए है अभिशेग इसको लेकर पॉलिटिकल पार्टी समर्थन में तो है लेकिन क्या ये मजबूरी हो जाती है इस तरीके से उस पर बयान देना या उसकी आलोचना करना देखिए ये इस समय पूरा पॉलिटिकल पार्टियों के लिए ये तलवार की धार जैसा इशू बन गया खास तोर पर उनकी लिए जो की बीजेपी की मुखालफत करती ह अब सोची आप दूविधा देखिए कॉंग्रेस ये कह रही ऑफिसली के ड्राफ्ट आने दीजे पढ़ेंगे फिर हम चर्चा करेंगे लेकिन केरल में बाखायदा वहां की केरल कॉंग्रेस ने आंदोलम चड़ दिया यूशी सी के खिलाब क्योंकि वहां पर लेफ्ट ने के लिए जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और यह है इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब यह करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे और इनकी तरह आप भी देखें अपने स्मार्टीवी पर